हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल फार्मसिस गाइट पर मैं हूँ आप सभी के लिए हमेशा अलग-अलग मेडिसिन की जानकारी लेकर आता हूँ आज में जिस मेडिसिन की जानकारी लेकर आया है उसका नाम है Cartagen Pro अब सभी से एक चोटी से रिकवेस्ट एगर आप हमारे चैनल के पहली बार हैं या आपने भी तदें हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेए ताकि आने वाली हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए दोस्तों इस Cartagen Pro Tablet को जो है फार्मेट कमनी द्वारा जो है मार्केटिट किया जाता है इसमें जो सौल्ट हमें मिल जाता है वो है Glucosamine, Sulfate और साथ में इसमें Collagen Type 2 मिल जाता है दोस्तों इस Cartagen Pro Tablet का उपयोग जो है जो है Osteo Arthritis के Treatment में किया जाता है यह Tablet जो है Joints को Lubricated रखता है साथी Cartilage को भी बनाता है जिसकी वह से लोगों को मुमिंट करने में आसानी होती है उनको Joints में Flexibility आती है और दोस्तों अगर Joints में Flexibility आएगी मुमिंट करने में आसानी होगी तो इसकी वह से Joints में होने वाले पेन भी जो है कम हो जाते है इस Cartagen Pro Tablet में जो Glucosamine Sulpate है दोस्तों वो हमारे Joints में होने वाले Inflammation को कम करने में Key Role Play करता है साथी दोस्तों Cartilage Loss से भी यह हमें बचाता है इस Cartagen Pro Tablet में जो Carticol है दोस्तों वो हमारे Cartilage को बनाता है साथी यह Joints को Lubricated रखता है जिसके वह से लोगों को मुमिंट अने में आसानी होती है Joints में Flexibility आती है साथी दोस्तों इसमें जो Astexanthine है वो एक Antioxidant की तरह काम करता है यह हमारे बॉड़ी में होने वाई इस सेल को डामेज होने से बचाता है साथी उसको रिपेर भी करता है तो दोस्तों ओवर ओल इस Cartagen Pro Tablet का उप्योग Osteo Atheratis से सम्वंदित समस्या को दूर करने के लिए डॉक्टर द्वारा प्रेसकाइब किया जाता है तो चलिए दोस्तों अब इस Cartagen Pro Tablet के डोजस के बारे में जान लेते हैं इस Cartagen Pro Tablet को 18 साल के उपर के वेक्ति को दिन में एक बार लेने के लिए डॉक्टर द्वारा रिकमेंड किया जाता है लेकिन अगर किसी की कंडिशन बहुत जादा खराब होती है उनको बहुत जादा समस्य होती है तब उस कंडिशन में कभी-कभी इस Tablet को दिन में दो बार लेने के लिए भी डॉक्टर द्वारा रिकमेंड किया जाता है ठीक उसी तरह आपको इसका उप्योग करना चाहिए लंबे समय तक उप्योग करने के समय आपको बीच-बीच में कम से कम 5-7 दिन का गयाप ज़रूर लेना चाहिए और कभी भी इस Tablet का आपको ओवर्डोस नहीं लेना चाहिए इस Cartagen Pro Tablet के उप्योग करने से हो सकता है आपको इसके कुछ common से side effects भी देखने को मिले जो कि बहुत ही rarely होते हैं और समय के साथ ठीक भी हो जाते हैं जैसे कि आपको indigestion जैसे समस्या हो सकती है आपको कभजेर जैसे समस्या हो सकती है आपको छाती में जलन हो सकता है या फिर आपका urine जो है discolor हो सकता है अगर कोई serious scientific आपको इसके इस्तेमाल करने के बाद देखने को मिले तो आपको इसका उपयोग करना बंद कर देना चाहिए और अपने डॉक्टर से immediately मिलना चाहिए तो दोस्तों अगर आपको ये Cartagen Pro टाबलेट डॉक्टर दारा प्रसाय कर जाता है तो आप इसका उपयोग इसली कर सकते है ये एक काफी अच्छा टाबलेट है औस्टियो आचिनाटिस से जुड़ी विए समस्या को दूर करने के लिए ये 10 टाबलेट Cartagen Pro की जो प्राइस है दोस्तों बुहे 5.500 रुपे समय और जगा के इनुसार इसकी प्राइस वारी कर सकती है आशा करता हूँ आपको दी गई जानकारी पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजे जादा जादा इसको शेर कीजिए और इसी तरह की जानकारी प्राप करने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रही है मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में एक नई जानकारी लेकर धन्यवाद